तो दोस्तों हर शुक्रवार को एक International Electric Three wheelers के बारे में जानेंगे ताकि पता रहे हमें घर के बाहर भी क्या चल रहा है Electric Three wheelers को लेकर। तो इस हफ्ते लेकर आ गया हूं फिलिपीनी देश से Hatasu company का Electric Three wheelers. तो उसी के बारे में इस video में जानेंगे। जानने से पहले Shabu Wheels में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर चैनल में पहली बार है तो चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, video पसंद आती है लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए Hatasu company का Hatasu Hero electric three wheelers के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों Hatasu company electric two wheeler manufacturing करने वाली कंपनी है। तो उसी सेगमेंट के अंदर हायर वेरिएंट के लिए इन्होंने इस Electric Three wheelers को एल टू ए कैटेगरी के अंदर लॉन्च किया है और इस कैटेगरी के लिए कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं होती है और इस कैटेगरी के व्हीकल्स को चलाने के लिए कोई भी ड्राइविंग लाइसेंस की भी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। एल टू ए कैटेगरी के अंदर ई बाइक ही आते हैं। तो ये जो Electric Three wheeler है वो टू व्हीलर सेगमेंट के अंदर आती है, लेकिन इसके जो स्पेसिफिकेशन और परफॉर्मेंस और फीचर जो है वो लगभग इंडिया के e rickshaw के ही दिए हैं। अगर हम इसका फ्रंट डिजाइन अगर देखा जाए तो काफी यूनिक दिया हुआ है और हेडलैम्प जो है वो एलईडी दिए गए हैं और इंडिकेटर भी एलईडी प्रोवाइड किए गए हैं इसके अंदर। अगर हम इसके सस्पेंशन की बात की जाए तो फ्रंट के अंदर टेलीस्कोपिक जो मोटरसाइकिल में मिलने वाले सस्पेंशन दिए और रेयर साइड जो है वो हाइड्रोलिक सस्पेंशन दिए गए हैं। अगर हम व्हील्स देखा जाए तो फ्रंट के अंदर ट्वेल्व इंच के टायर्स दिए हैं और रेयर साइड जो है वो टेन इंच के टायर्स दिए हैं ताकि इसका बैलेंस कंट्रोल रहे। और इस टायर्स की जो स्पीड कंट्रोल करने के लिए इसके अंदर मैकेनिकली ही ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है, जो कि बेसिकली हमारे e rickshaw के अंदर वही ब्रेकिंग सिस्टम मिलते हैं। तो दोस्तों हम देखे हैं Electric Auto Rickshaw के अंदर थ्री पैसेंजर और एक ड्राइवर सीटिंग कैपेसिटी या e rickshaw के अंदर फोर पैसेंजर और एक ड्राइवर सीटिंग कैपेसिटी, लेकिन इसके अंदर टू पैसेंजर एक ड्राइवर सीटिंग कैपेसिटी मिल रही है जो कि काफी यूनिक है। इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स के अंदर थोड़ा एडवांस ही समझिए, क्योंकि टू व्हीलर्स के ऊपर तो एक पैसेंजर और एक ड्राइवर ही अलाउ होता, लेकिन इसके अंदर ओवरऑल तीन जन आराम से ट्रैवल कर सकते हैं। और इसके अलावा इसके अंदर 250 केजी का पेलोड कैपेसिटी भी हम लेके जा सकते हैं। और पेलोड कैपेसिटी के लिए इन्होंने पीछे पैसेंजर सिटी के अंदर काफी अच्छा कंटेनर मैनेजमेंट किया है। तो सीट को अगर हम फोल्ड करेंगे तो यहाँ पे एक सेपरेट कंटेनर बन जाता है लोड कैरी करने के लिए। काफी यूनिक डिजाइन किया है यहाँ पे इस सेगमेंट के लिए। और इस पेलोड कैपेसिटी के साथ इस थ्री व्हीलर के अंदर हमें 25 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड दी जा रही है। और क्या एक्सपेक्ट करोगे, हमारे पास लगभग e rickshaw के अंदर यही स्पीड मिलती है। और इस स्पीड को देने के लिए इसके अंदर 650 वोल्ट का मोटर दी गई है, जिससे हमें 60 से 70 किलोमीटर का रेंज मिलता है। और, और इस रेंज को देने के लिए इसके अंदर 48 वोल्टेज वाली 32 एम्प्स की लीड एसिड बैटरी मिलती है, जो कि मैं पहले बताया हूं। लगभग इसके जो स्पेसिफिकेशन है वो हमारे e rickshaw के ही है। हमारे e rickshaw में भी लीड एसिड बैटरी मिलती है ज़्यादातर, तो इसके अंदर भी लीड एसिड बैटरी दिया है और स्पीड भी इसकी कंट्रोल की गई है, यानी 25 किलोमीटर की मिल रही है। लेकिन हमारे e rickshaw के अंदर तो सीटिंग कैपेसिटी चारों की मिलती है, ताकि उसको बिजनेस पर्पस के लिए यूज़ करते हैं।
तो ये जो है वो पर्सनल व्हीकल बताया गया है। और इस Electric Three wheelers को चार्ज करने के लिए इसके अंदर जो चार्जर दिया गया है वो काफ़ी छोटा है। आप वो चार्जर है लेकिन काफ़ी छोटा है, लगभग आपका लैपटॉप का चार्जर के साइज होगा, तो बहुत ही छोटा है। काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये चार्जर को देख के। इसके अलावा इसके अंदर काफ़ी नए फीचर्स भी दिए हैं, जैसे कि इसका ब्रेकिंग सिस्टम जो है वो अपने हाथ के हैंडल पे भी मिलता है और लेग के पास पैडल में भी मिलता है। और इसके अलावा इसके अंदर मोबाइल चार्ज करने के लिए चार्जिंग पोर्ट, यूएसबी पोर्ट दिया है, उसके साथ सी टाइप चार्जिंग पोर्ट भी दिया है। अभी तक इसके अंदर मैं पहली बार देख रहा हूँ थ्री व्हीलर या टू व्हीलर सेगमेंट के अंदर सी टाइप का भी दिया है इन्होंने, काफी यूनिक है। और कुछ सामान वगैरह मोबाइल वगैरह रखने के लिए फ्रंट में थोड़ा स्पेस भी इन्होंने वहां पे मैनेज की है। इन सभी स्पेसिफिकेशन के साथ Hatasu Hero की अगर प्राइसिंग की बात की जाए तो फिलिपीनी का जो प्राइस है 64,990 पेसोस के आता है, तो इंडिया के लगभग 97,000 का प्राइस बनता है। तो 97,000 प्राइस रेंज के ऊपर ये लेना तो मेरे को उतना वैल्यू फॉर मनी नहीं दिख रहा है, क्योंकि टू व्हीलर इससे ज़्यादा काम आती है हमारे लिए। तो टू व्हीलर से कंपैरिजन करें तो बहुत ही कम यूसेज दिख रहा है ये हमारे इंडिया के अंदर। वैसे आप क्या सोचते हो नीचे कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों। इसके अलावा इस यूनिक थ्री व्हीलर के अंदर मुझे इसका कंटेनर जो बनाया है, डिजाइन जो है वो मुझे इंटरेस्ट लगा। इसी तरह का डिजाइन श्रीलंका की Auto Rickshaw के अंदर भी किया गया था, जिसके अंदर पैसेंजर को भी बिठा सकते हो। अगर आप पैसेंजर के साथ नहीं ट्रैवल करना चाहते तो सीट को आप फोल्ड करके लगेज वगैरह भी ले जा सकते हो, आपका लोडिंग डाल के भी ले जा सकते हो। इस तरह का डिजाइन अगर इंडिया में आए तो काफ़ी यूजफुल होगा, क्योंकि बहुत सारे Auto Rickshaw के अंदर जो कि पैसेंजर Auto Rickshaw होते हैं उसके अंदर लोड कैरी करते हैं। तो अगर कंपनी की तरफ से ही इसी तरह का डिजाइन आएगा तो काफ़ी यूजफुल हो सकता है। इसके ऊपर भी आप नीचे कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों, आप क्या सोचते हो, इसी तरह का डिजाइन आना चाहिए इंडिया में या दो कैटेगरी, एक कार्गो और एक पैसेंजर ही रहना चाहिए। तो दोस्तों ये था इस वीक का International Electric Three wheeler के बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए, और इसी तरह की unique electric three wheelers के बारे में जानने के लिए चैनल को जरूर Subscribe करके रख लेना। तो मिलते हैं एक और Electric Three wheeler के वीडियो में। Until then bye bye and see you soon.